Hello दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त आशुतोष स्वामी। स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel dare to be unique. दोस्तों, आज बात करेंगे एक ऐसे जानवर के बारे में जो जंगल में निडर होकर विचरण करता है। न इसे शेर का डर, न तेंदुए का, लकड़बग्घे, जंगली कुत्ते, सांप, बिच्छू, किसी का भी डर नहीं है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बैजर की। वैसे तो विश्व में इसकी लगभग ग्यारह प्रजातियां मिलती है, परंतु सबसे खूंखार प्रजाति है Honey Badger. यह भारत में भी पाया जाता है और हाल ही के कुछ समय पहले इसे राजस्थान में भी देखा गया है। यह प्राणी अपनी क्रूर रक्षात्मक प्रणाली के लिए जाना जाता है। Attack is the best defence, यह प्राणी इसी सिद्धांत पर चलता है। यह नेवले और भालू का मिला-जुला मिश्रण है, या दूसरे शब्दों में कहा जाए मिला-जुला रूप है। यह तीन फुट लंबा होता है। यह लगभग दो रंग का होता है, ऊपर की सिर की साइड में सफ़ेद और पेट और अन्य नीचे की साइड में काले कलर का। यह सर्वाहारी प्राणी है। भारत में इसे बिज्जू के नाम से भी जानते हैं। यहाँ तक कि यह प्राणी कब्रें खोदकर मुर्दों को भी खा जाता है। इसी कारण इसे कब्र बिज्जू के नाम से भी जाना जाता है। स्वभाव से लड़ाकू, निडर और मोटी खाल का होने के कारण अधिकांश जानवर इससे भिड़ने में डरते हैं। देखिए किस तरह एक तेंदुए ने इस पर हमला किया। तेंदुए ने सोचा होगा आसान शिकार है। तेंदुए ने इसे दबा भी लिया और परंतु थोड़ी ही देर बाद तेंदुए को दुम दबाकर भागना पड़ा। Honey Badger पर अधिकांश सांप बिच्छुओं के जहर का कोई असर नहीं होता, इसलिए यह सांप बिच्छू का शिकार करके मज़े से खाता है। स्वभाव से यह प्राणी आलसी होता है, इसलिए धीरे-धीरे चलता है। एक बार जब Honey Badger शेरों के झुंड में गिर गया, शेर ने इसे काटा तो यह सह गया, परंतु जब इसने पलट कर शेर को काटा तो
If you think you are bad, I am your dad.
दोस्तों देखिए इस नन्हे से प्राणी को, इसके लंबे लंबे दांत, मोटी खाल और नाखून ही इसे यूनिक नहीं बनाते, बल्कि इसका एटीट्यूड, जीवन को जीने का तरीका इसे निडर बनाता है। सीखिए इस प्राणी से कि ज़िंदगी किस तरह जी जाती है और बनिए DARE TO BE UNIQUE। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। लाइक नहीं करते हो यारों, उस अंगूठे के बटन दो दबा दो और नीचे अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर लिखना। धन्यवाद।